यहाँ भी अफरोजा खातून के ऊपर तेजाब फेंका गया, आज वो जिंदगी मौत की लड़ाई लड़ रही है। यहाँ खालिदा के ऊपर तेजाब फेंका गया आलोक शाह के द्वारा, क्या कहेंगे? अब हम भी क्या आलोक शाह के घर पे जाके मैं घुसड़ के बोले कि इसको दौड़ा दौड़ा के मार दो, यही कहेंगे। चार लोगों पर तेजाब फेंका गया आलोक शाह द्वारा, उसमें से अफरोजा खातून गंभीर है और अपनी ज़िंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही है और अपनी पहचान, जो उनका चेहरा है पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है। अभी वो अस्पताल में है। ना हैवान से ना शैतान से डर लगता है, अब तो इंसान को इंसान से डर लगता है। और इंसान को इंसान से डराने वाले लोग कुछ सोशल मीडिया के तथाकथित पत्रकार लोग हैं। कहाँ गए जी? अगर आपको लगता है कि आप इंसाफ के लिए लड़ रहे हैं तो आइए इस जगह पे। अगर आपको लगता है कि आप निष्पक्ष पत्रकारिता कर रहे हैं, आप अगर सन ऑफ बिहार हैं और आप हर जगह पहुंच करके बातें कर रहे हैं, आवाज़ उठाने की बात कर रहे हैं, तो यहाँ भी आइए। यहाँ भी अफरोजा खातून के ऊपर तेजाब फेंका गया, आज वो जिंदगी मौत की लड़ाई लड़ रही है। यहाँ खालिदा के ऊपर तेजाब फेंका गया आलोक शाह के द्वारा, क्या कहेंगे? अब हम भी क्या आलोक शाह के घर पे जाके मैं घुसड़ के बोले हैं कि इसको दौड़ा दौड़ा के मार दो, यही कहेंगे। या जो इंसान गलत है तो वो गलत है, चाहे किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, लेकिन तुम्ही लोगों के वजह से आज कहीं ना कहीं ये जहर का नतीजा दिख रहा है। तुम लोगों ने जहर जो बोया है उसी जहर का नतीजा है कि कोई कहीं भी उठा के तेजाब फेंक देता है। और पुलिस की तत्परता के कारण उसे गिरफ्तार भी कर लिया गया है। लेकिन जो बात है कि आखिर गिरफ्तार तो हो गया आलोक शाह, लेकिन इसके बाद का क्या होगा? ये घर है अफरोजा खातून का, ये घर है खालिदा खातून का, और दो पीड़िता है नाबालिग। मतलब आप समझिए कि चार लोगों पे तेजाब फेंका जाता है, कितना हिम्मत है उसका। आलोक शाह का आखिर इतना हिम्मत बढ़ा कहाँ से? आखिर उसके इतना, उसके अंदर ये हिम्मत कहाँ से आई? कौन लोग है उसके पीछे खड़ा? ये तो यही ना है कि जिस तरह से मोबाइल में देखा जा रहा है, सोशल मीडिया के माध्यम से देखा जा रहा है, वही चीज़ें हैं। आप देखिए कि किस तरह से एक घर है, लोग अपने किस तरह से पहले रहते होंगे, कितना पहले प्यार मोहब्बत होता होगा आपस में, तभी सामने आलोक शाह का घर है, दूसरी तरफ अफरोजा का घर है। मतलब समझिए कि पहले किस तरह से लोग प्यार से रहते थे कि एक तरफ आलोक शाह का घर और उसके सामने रकीमुद्दीन का घर, और जब जहर बोया गया और जो जहर धीरे धीरे बड़ा हुआ और जहर का नतीजा यह है कि आज जो है वही व्यक्ति द्वारा तेजाब फेंक दिया जाता है। तेजाब की, तेजाब वाली घटना कोई आम घटना नहीं है, क्योंकि तेजाब जिस चेहरे पर चला जाएगा, जिस चेहरे पर तेजाब की छींटें लग जाएंगी, वो चेहरा बर्बाद हो जाएगा। और अब क्या होगा भविष्य में, अब क्या होगा? क्या सरकार मुआवजा दिलाएगी? क्या झारखंड सरकार मुआवजा दिलाएगी? आप बताइए कि जहां पे अगर इस तरह के मामले, जहां पे जहर बोया जा रहा है, वहां पे भारतीय जनता पार्टी के विधायक, भारतीय जनता पार्टी के सांसद और भारतीय जनता पार्टी के जो मनोज तिवारी हैं, वो लोग यहाँ पहुंच जाते हैं, देवघर होते हुए अंकिता के घर तक पहुंच रहे हैं। लेकिन यहाँ के जो कांग्रेस के सांसद विधायक हैं, कांग्रेस के जो विधायक हैं, वो अब तक इस पीड़ित पीड़ित लोगों से मिलने नहीं आई।
तो मतलब समझिए कि किस तरह से आपको इंसाफ मिलेगा। सरकार में है, कांग्रेस भी यहाँ के सरकार में है, तो जब तक यहाँ पे विधायक नहीं आएगा, क्या लगता है कि आप बिना मुआवजा के क्या होगा? जो उनका इलाज चल रहा है, जो मौत और ज़िंदगी के बीच की लड़ाई लड़ रही है, फिलहाल अस्पताल में है, वहाँ भी हम आपको जाके दिखाएंगे गोड्डा में आ, कि अफ, अफरोजा खातून किस तरह से अपनी मौत और ज़िंदगी के बीच अस्पताल में भर्ती है। तो मतलब समझिए कि जो हिम्मत बढ़ा, लोग जो है एक तरह से तेजाब फेंकने पे तेजाब फेंकने लगे। किस तरह का आखिर ये माहौल कहाँ से बना, आखिर क्या किया जाए कि एक तरफ जो अफरोजा खालिदा के ऊपर जो फेंका गया तेजाब, हम चेहरा तो नहीं दिखा सकते, अगर दिखाएंगे भी तो ब्लर करके दिखाएंगे। तो समझिए कि आखिर इस तरह का जो प्यार मोहब्बत वाला माहौल था, वहाँ पे किस तरह के माहौल बिगाड़ने का काम किया। और ये कहीं ना कहीं सोशल मीडिया वाले लोग हैं, यहाँ पे कुछ लोग हैं, आइए हम बात करते हैं, यहाँ पे दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए, क्या भैया घर कहाँ है, क्या नाम है? हाँ, क्या नाम है? हाँ?
मनीष।
मनीष।
हाँ।
तो आप मनीष कश्यप को जानते हैं?
नहीं।
नहीं जानते हैं।
नहीं।
अच्छा, जो गलती किया है तो उसी का दोष है कि पूरा समाज का दोष है जी?
इसके बारे में पता नहीं हमको पता नहीं।
हाँ? नहीं नहीं, एक तो बात का मतलब कहिए कि मान के चलिए आप जाके, हम जाके कहीं गलती कर दिए, तो इसका ठिकरा पूरा परिवार जिम्मेदार है कि वही व्यक्ति जिम्मेदार है?
ना वही व्यक्ति जिम्मेदार।
वही व्यक्ति जिम्मेदार है ना।
हाँ।
तो हम अगर यहाँ चिल्ला चिल्ला के कहेंगे कि देखो इसका बाप ऐसा कर रहा है, उसका बाप ऐसा कर रहा है, तो सही होगा?
नहीं।
नहीं ना होगा। तो यही चीज़ें हैं, समझने वाली बात है कि जो लोग समझ रहे हैं, आप ही का एगो मिता है जिसको मिता कहते हैं, मनीष कश्यप, समझे?
हम्म।
इस तरह का जब भी मामला होता है तो वो लपेट लेता है, पूरा धर्म पे उतर जाता है। धर्म पे उतरना जायज है?
नहीं।
नहीं ना है?
नहीं।
अच्छा चलिए, यहाँ पे जो माहौल इस तरह जो तेजाब फेंका गया, ये सही है? मामला सुने थे तेजाब का?
नहीं, नहीं। सुने थे।
सुने, ये सही है?
नहीं।
सही नहीं ना है। तो चलिए, तो तो आप समझिए कि हम आपको कह रहे हैं कि इस तरह की चीज़ें हुई हैं। उधर आलोक शाह का घर है, इधर जो है रकीमुद्दीन का घर है। रकीमुद्दीन के परिवार के ऊपर, रकीमुद्दीन के परिवार के चार लोगों के ऊपर जो है तेजाब फेंका गया। अब क्या होता है देखने वाली बात यह होगी कि आखिर सरकार क्या करती है, कितना मुआवजा दिला पाती है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि जिस तरह से जहर बोया जा रहा है सोशल मीडिया में, कहीं ना कहीं सोशल मीडिया के तथाकथित पत्रकार लोगों की ही then है कि इस तरह की घटनाएँ हमारे समाज में अब होने लगी है। इस वक्त हम हैं झारखण्ड के गोड्डा जिले के महगामा प्रखंड में। अब यहाँ पे तेजाब वाली घटना सामने आई है और आरोपी को जो है गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया है। आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे लोग हैं, किस तरह से लोग हैं। चलिए वीडियो दूसरा वीडियो बनाइए।